बिस्मिल्लारमान रहीम वालकम टू दो वीडियो सेशन केंट पॉब्लिशर्स बिफोर वी स्थार्ट यू नीड इस त्री बुक्स वीडियो सबसे पहले प्यारे बच्छों आपके पास जेनरल साइंस की बुक होनी चाहिए सेकंड तिंग इस समर पैक बिकोज नावडेंस यूर सिटिंग अट होम तो आप लोग के पास समर पैक भी हो तो ज्यादा अच्छा है बहुत अच्छा है और तीसरी चीज है प्यारे बच्छों रिस्वार्स पैक यह रिस्वार्स पैक जो है इस इस फ़र टीचर लेकिन आज आज शेट सूफ मेंट नबंभवन साòng इट लेकृट अझरड टेवीड टोड़ीट लेकृड वी चैजड भय वाल अगे जोई आयों सकता है और इसी तरीके से ग्येस लिकविड में ही चेंज ओसकता है और लिकविड सॉलेड में भी चेंज ओसकता है और इसमें अब काम किसी सिस्का है Mainly that is यह बडड़ विभर इपार आट जस्ट पनेंग लांसनद अलाज अंदनते के solid की क्या properties है if somebody ask you के solid क्या चीज है solid matter की वो state है जो अपनी position अपनी position और size को retain कर सके for example हमने एक बरफ का piece of ice we took अगर इसको हमने ऐसे ही जमीन पे रख दिया it will be the same हमने इसको glass में रख दिया then again its size and shape will be the same अगर हमने इसको पलेट में रख दिया again its size and shape will be the same in the same way is ice apple को apple को अगर आप किस में रखें अगर apple को आप टौकरी में रखें पलेट में रखें टेबल पे रखें तो यह अपनी अपना size अपनी shape को बरकरार रख सकता है and this is the characteristic of solids solids can retain their size and shape right so just have a glance on the text solid a substance that retain its size and shape is called solid the particles of solids are closely packed due to strong attractive forces between the particles therefore the particles of solids cannot move around as a result solid has stable definite shape solids can only change their shape due to application of force so dear students now I'm going to tell you that how solid changes into liquid for example this is solid right solid के जो molecules होते हैं जो particles मेरे प्यारे बच्चों आगले classes में आप माली कूल को detail से पढ़ोगे के माली कूल क्या चीज़ होती है अब यह जो particles यहां पे simply हम बोलेंगे यह particles बहुत closely connect होते हैं इनके अंदर forces होती हैं और उन forces ने इनको बहुत closely pack किया होता है इसको यह प्रेशर हम डालेंगे यह मैनली इसको हम heat करेंगे जब हम इसको heat करेंगे तो यह क्या हो जाएगा यह अब इसको हमने किसी container में for example एक और भी चीज़ है यहां दिस इस आइस right अब इस ice को हमने यहां पे भी हम एक activity आपको मैं बताऊंगा इसको हमने आई में ही रख दिया दूप में हवा में तो यह क्या हो जाएगा यह melt होना शुरू हो जाएगा और यह जो water molecule होंगे यह बड़े प्यारे अंदासे containers का shape इखियार कर लेंगे और इस form में क्या होगा इनका जो आपस में जो forces हैं वो इतने pack नहीं होंगे जितने यह solid में थे तो solid में क्या होगा यह जो molecules हैं बहुत पेक होते हैं जबके liquid में यह molecule इतने pack नहीं होते हैं यह तोड़े से distance पे होते हैं and this is called is change of state change of state you might have noticed that ice cream and ice cube melt when they melt they gradually change from solid into liquid state and this changing process is known as melting यहां देख लें आपको एक नजर आ रहा हैं प्यारे बच्चो इसको देखें इस picture को इसमें you see this is solid पहले लिका यह solid है और जब इसकी melting हो गई यह देकर melting color first melting में यह liquid बन गया जब इसको दोबारा हम freeze कर लेंगे यानि इसको अगर हम fridge में रख देंगे तो यह दोबारा solid में आ जाएंगे तो क्या हो गया temperature जब temperature बढ़ाया तो solid से liquid में आया जब temperature फिर कम कर दिया तो liquid से यह solid में आ गया यहां पे एक और activity आप लोगोंने गर पे करना है take some cubes of ice right और इसको बहतर होगा किसी plate में डाल दें right अब इनकी जो shape और size है वो अपनी है और plate की अपनी है लेकिन you will see after some time कि जब इनको हम open air में रखेंगे तो तोड़ी दियर के बाद you will see this position यह melt होने शुर हो जाएंगे अब उपर क्या है solid नीचे क्या है liquify liquid बनने लगा और कुछ वकत के बाद यह सारा का सारा melt हो जाएगा और इसको हम solid से liquid में convert कर लेंगे this process is called is melting हाँ मेरे प्यारे बच्चो अगर यहाँ पे जो पानी बना इसको हमने fridge में रख दा फ्रीजर में तो यह दोबारा क्या आ जाएगा यह पिर solid में आ जाएगा तो इसको हम क्या कहेंगे freezing कहेंगे यहनी solid अगर solid जाता है किसमे water में solid क कौन है प्यारे बच्चो आइस अगर ice solid है वो water में जाता है तो इस process को हम क्या कहेंगे यह याद रखो मैं आगे पूछूंगा melting लेकिन अगर इस पानी को हम दोबारा fridge में रखके इसको ice बना दे तो इसको क्या कहेंगे freezing कहेंगे मेरे प्यारे बच्चो मुझे है कि मेरे ब किसे कहते हैं और melting process कौन सा होता है और freezing process कौन सा होता है सो मेरे प्यारे बच्चो homework के लिए ready हो जाओ और homework क्या है उटाओ अपना summer pack और summer pack में इस के ओपर joy activity दिये just do it today don't forget to do tomorrow we will have another walk so best of luck my dear students Allah Hafiz कर दो उपना तो जाओ दो ओना अबस्पर्ट के लिए आफ दिक है क्या क्यांक मुट्स आर थालिए और एंका और सक्ष्चो